कर दो kind के आप 30 हो आपका दोस्ता खी और आज हम लेकल आये हैं आपके लिए सब से important class पॉइटिक meters के बारे में और पॉइटिक standards के बारे में अगर आप तैयारी कर रहे हैं अचा जो टेस्ट हैं वो कल तक तयार हो जाएंगे तो EVS पेड़ागोजी और रोड सेफटी के उपर भी आपको टेस्ट सेरीज के अंदर टेस्ट मिल जाएंगे और उमीद करेंगे most important part cover करने के लिए कोशिश करेंगे कि हरियाना दिक्के को छोड़ कर सभी सेक्षन की practice में आपको पेपर से पहने करवाद है अब जो आज की वीडियो बहुत ज्यादा important है अपनी टेस्ट सीरीज के आंदर भर भर के इसके questions दे रखे है कि ये इस sonnet में कौन सा मीटर दे रखा ह है भई sonnet में कौन सा कपलेट दे रखा है भई इस कपलेट को क्या कहते है भई यही सबसे ज़्यादा question paper में आते हैं किसी भी poetry से related किसी form से related क्या पूछा जाता है कि उसके अंदर किन-किन poetic devices का किन-किन poetic rhythms का किन-किन poetic meters का use किया गया है तो वो तो बहुत ज़्यादा paper के मिलेंगे क्योंकि बहुत important होते हैं अब directly शुरुआत करते हैं poetry के meter और stanza forms के बारे में आज हम सिर्थ meter के बारे में पढ़ेंगे नहीं तो बहुत ज्यादा बड़ी हो जाएगी और फिर आहना आप हैना छोड़ देते हो important questions को एक भी second miss की तो आपका question miss हो जाएगा जो भी मे provided करवा रखे हैं ठीक हैं चलिए såब से पहले वो देखते हैं सबसे ज़्यादा confusion जो होती है ना वो हमें इस meter के बारे में होती है यह meter क्या है इस labels क्या है देखो meter पढ़ने से पहले है ना मैं पहले labels बता देता हूं इस labels क्या है मीटर पढ़ने है ना तो इस ability word से अच्छा word में कोई भी नहीं मानता देखो यह जो ability word है ना label क्या होता है इस लेबल होता है हमारा sound unit, sound unit, sound unit ठिक है, syllable होता है minimum sound unit, यानि कि smallest sound unit, जो सबसे छोटी sound unit होती है, किसी एक word के अंतर, उसको हम क्या बहुते हैं, जैसे कि इस ability word को नुना, इस ability word में four syllables दे रखे हैं अब syllables को पहचानना कैसे है syllables होते क्या है actual में syllables actual में होते है vowel sounds in word vowels sound in a word vowel sounds in a word किसी भी word के अंदर जो vowel sounds होती है जितनी भी sounds होंगी उतने ही syllables count किये जाए जैसे कि ability यहाँ पे एक vowel sound है बी ली टी सर यहाँ पे यह word आगया बिल यह तो consonant sound होगी यह भी आपकी consonant sound होगी और यह आपकी जो बीच में हुई यह हमारी क्या है vowel sound है तो basically उस vowel sound के साथ consonant sound लगी है उससे फरक नहीं पड़ता consonant sound से से लेबल पे कोई फरक नहीं पड़ता हम कितने भी कॉंसोंस का ग्रूप बना सकते हैं एक vowel sound के साथ अच्छा मैंने बताया था जो fanatic वाली वीडियो है उसमें मैंने बताया था कि एक से लेबल के अंदर अगर मुझे शुरुआत करनी है तो maximum कितने consonants का यूज कर सकता हूँ पर एक से लेबल को अगर मुझे खतम करना है तो आखरी में maximum कितने से लेबल का यूज कर सकता हूँ जैसे कि मैंने बताया था किसी से लेबल में एक से लेबल में एक sound unit के अंदर maximum मैं शुरुआत करते टाइम कितने consonants का यूज कर सकता हूँ तो ending करते टाइम मैं कितने consonants का यूज करता हूँ अगर आपने मेरी fanatic की वीडियो नहीं देखी है तो fanatics की वीडियो जाके देखिए आपके paper में बहुत सारे important questions आने वाले हैं वो इन तीन से चार वीडियो में ही cover हो जाएगा अब यह मुझे क्यों बताना पढ़ रहा है क्योंकि stress वाली वीडियो में अभी नहीं डाली है क्योंकि stress वाली वीडियो में थोड़ा time लगेगा उसका matter तयार करने में time लगेगा वो जल्द ही मैं डाल दूँँगा पहले मैं कोशिश कर रहा हूं का writing part और आपका यह most important part cover कर व अब यह जो syllable है ना इस syllable में सबसे important क्या है वागुल sound है देखने ध्यान से देखना पूरी वीडियो इन syllable के उपर depend कर रही है यह अब यहां पर यह जो sound है यह एक syllable माना जाएगा consonant हो या ना हो उससे फरक नहीं पड़ता ठीक है इसको श्वा sound बोलते है बिल देखो यहां प लسم good video जो साउंड है यह यहां पर देखो इसके संगे पॉंसोने इंट लगा है लेकिन यहां पर क्या matter कर रहा है आई की मेंटर कर गया जो sound है वो मेंटर कर रहिया तो यह हमारा एक अलग से लेबल हो गया और यह जो वाय है यह pai है सैमि घर्लाता है तो यहाँ पे जो Y है यह किसकी साउंड दे रहा है? E, K, A, B, A, B, E, T तो यहाँ पे चार हमारे साउंड यूनिट्स आए चार अलग-लग साउंड यूनिट्स आने के कारण यहाँ पे चार सिलेबल्स हो गए तो सिलेबल मेरे खाल में आपको समझ में आ गया होगा कि जो वावल साउंड की यूनिट होती है मिनीमब जो स्मॉलेस्ट वावल साउंड की जो यूनिट होती है उसको हम क्या बोलते हैं? सिलेबल साउंड होते हैं अब ये मीटर पे आते हैं, अब मीटर क्या होता है, मीटर basically क्या होता है, regular pattern होता है, किसका, stress और unstress syllable का, syllable क्या बताया, a unit of vowel sound, ठीक है, यानि कि stress और unstress syllable अगर आते हैं, और उनका pattern कोई बनाया जाता है, कि पहले stress वाला आ गया, बाद में unstress वाला आ गया, वो क्या होता है हमार उस पैटर्न को उस पेर को हम क्या बोलते हैं, मीटर बोलते हैं, ठीक है, क्यों हम लगाया जाता है, क्योंकि वो रिदम डिसाइड करता है किसकी पोईटरी की, देखो, अगर मोडन एज से पहले की पोईटरी आप जितनी भी देखेंगे ना, सब में मीटरिक फॉर्म्स का लिखी गए हैं, शिर्फ पोईटरी की बात नहीं कर रहा है, जैसे कि यह ना, जूलियस सीजर, जूलियस सीजर जो आपका प्ले है, वो आयम्बिक पेंटा मीटर में लिखा गया है, बहुत ज़्यादा इंपोर्टेट होता है, मेटरिक फॉम्स, जरूरी नहीं है, सिर्फ ह आपका syllables होते हैं, और उनके साथ pattern बनाया जाता है, अन्स्टेस्ट लेबल के साथ, यानि कि stress और अन्स्टेस्ट लेबल को जब हम pattern में यूज करते हैं, तो उसको हम मीटर होते हैं, ठीक है, बेसिकली क्या करते हैं, यह pattern follow करते हैं, stronger और weaker stress का, यानि कि जब हम किसी word को pronounce करते हैं, जब हम किसी word को बोल कर देखते हैं, ठीक है, जब उसको pronounce करते हैं, तो कई बार हमें word के अंदर stress देना होता है, और कई बार stress नहीं देना होता है, तो stress और unstress के pair को ही हम क्या बोलते हैं, मीटर बोलते हैं, ठीक है, the stronger sound is stress-less label and weaker one is unstress label, अच्छा, stress और unstress को समझते हैं, जैसे कि मैंने एक word देखा, यहाँ पर photo, अब यहाँ पर है ना, इस photo word के अंदर, इस photo word के अंदर हमारा कितनी sound, कितने syllables हैं, देखो, जितनी vowel sound, उतने syllables, अगर मैं देखू, फो, फो, consonant से फरक नहीं पड़ता, तो, फो, तो, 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 यह एक syllable हो गया, यह दूसरा syllable हो गया two syllable word हो गया, क्या सारे के सारे word two syllable होते, नहीं भई, सारे के सारे word two syllable नहीं होते, for example, सबसे easy example क्या है, जैसे कि I, यह single syllable word है, यह यह भी single syllable word है, it, यह भी single syllable word है, यानि कि एक vowel sound है, only one vowel sound is present in single vowel, single syllable word, ठीक है, तो यहाँ पे यह double syllable word है, दो साउंड आ रहे गया फो टो अब यहां पे स्ट्रेस और अंस्ट्रेस को पहचानते हैं देखो स्ट्रेस को पहचानने के लिए सिंबल वैसे तो यूज होता है बहुत सारी बुक ऐसे हमारा ये वाला सिंबल यूज करती है और अंस्ट्रेस को पहचानने के लिए यूज करत पिरोeeग्टाइगा और जो रिट कलर रहनूंस्ट्रेस को बताएगा अब जैसे फॉटो पोल के आ पको पता कीसे चलता है कि семь उया या इन्प्टरेस्ट यह ने ने यह तो फो तो यहाँ पर जिस्फोट उड कोलते हैं तो यहाँ पे जो फो वर्ड है ना उस पे ज़्यादा स्ट्रेस नहीं दिया जा रहा हम बिना स्ट्रेस के उसको बोल रहे हैं लेकिन तो इस तो वर्ड को है ना हम क्या कर रहे हैं थोड़ा स्ट्रेस दे के बोल रहे हैं तो इस वर्ड के अंदर क्या फॉलो रहा है कैसे लिख सकते हैं इस word के अंदर पहले तो unstressed का use हो रहा है और उसके बाद किसका use किया जा रहा है stress का ठीक है एक और word देख लिते हैं जैसे कि हमने word use किया हमने word use किया बॉटल बॉटल यहां पे देखो इसमें हमने use किया था पहले unstressed का और बाद में stress का लेकिन बॉटल यहां पे बॉट पहले हम sound stress किस पे दे रहे हैं बॉटल यानि कि टल में हमें ज्यादा force लगाने की जरूरत नहीं पढ़ रही है इस word को pronunciate करने के लिए बॉटल तो यहां पे यह क्या हो गया unstressed हो गया क्या हर word में सिर्फ दो ही syllables हो सकते हैं नहीं भाई एक word में जैसे ability word है यहां पे ability word में यह तो हमारा unstressed है bill word जो आए यहां पे इस bill syllable के ऊपर यहां पे हम stress देते हैं यह stress लेबल है और बाकी के बाकी सारे unstressed लेबल हैं तो जहां पे stress दिया जाता है उस stress देने वाले के लिए हम ऐसे हम इसको एक यह ऊपर है ना जैसे हम एफस्टोफी लगाते हैं यह लगा देते हैं कि यह दिखान आपके paper में आते हैं यह stress वाली वीडियो में करेंगे ठीक है तो यह जो symbol होता है ना stress बताने के लिए किया जाता है तो यहां पे जैसे यह word आ गया reaction तो यहां पे word क्या है अन्स्टेस है ट्रेक्शन ट्रेक वर्ड जो है यह जो syllable है यह stress syllable है और यह इशन तो ये क्या है unstressed label है तो मेरे भाई एक word के अंदर stress और unstressed का बहुत सारे pair हो सकते हैं बहुत सारे unstressed या stress labels को हम use कर सकते हैं अगर आपको थोड़ी भी doubt लग रिये न तो इस video को rewind करिए और अच्छे से इसको बिलुकल अराम से समझने की कोशिक करिए और समझना कैसे खुद बोल के देखना है अच्छा सर अगर एक sentence हमें दे रखा है तो क्या एक ही word के अंदर stress और unstress आएगा तभी meter बनेगा जरूरी नहीं है भाई देखो यहाँ पे मैंने यहाँ पे एक example दिया when I तो यहाँ पे when जो वर्ड है इस पे हम कोई stress नहीं देते हैं इसमें है ना unstress label का यूज होगा है और यह single label word है तो यह हमारा होगा unstress और I आए पे जब भी हम जोड़ देते हैं तो जो वावल साउंड निकलती है वो stress वाली निकलती है तो यह हमारा होगा इसमें भी दे दखा है दोनों का बना दिया attraction में attraction में दो लगा दिया यह अलग use होगा अगले word के साथ लगेगा अब when और I दोनों अलग-अलग single syllable words हैं तो यहाँ पे इन दोनों का ही पेर बना देंगे अग पेर क्यों बना रहा हूँ? क्योंकि अगला काम हम वो ही करने वाले है foot, foot क्या होता है? basically combination होता है किसी एक stress या किसी एक unstress से label का meter, meter क्या होता है? repetition होता है कैसे हम repeat कर दिया? पहले stress लगा दिया, फिर unstress फिर stress लगा दिया, फिर unstress फिर stress लगा दिया, फिर unstress लेकिन foot क्या होता है जब stress या unstressed दोनों को मिला कर उनका पेर बना दे जैसे कि मैंने अभी आभी पेर बनाए ना van का और आए का यहां पे van और आए का पेर बना दिया तो यह पेर जो कहलाएगा यह कहलाएगा foot यह क्या कहलाएगा foot बात समझ मैं और इसी से decide होता है मारा meter से कितने pairs आए हैं उस एक sentence के अंदर बात समझ मैं और कैसे लगा है आपका पहले stress लगा है फिर unstress लगा है इस से आपका decide होता है आपका meter और कितने pair लगे हैं देखो अभी समझाता हूं meter जैसे कि यहां पर IAMBIC का use करते हैं IAMBIC का use करते हैं IAMBIC को समझ जाएंगे ना तो सारी चीज़े समझ जाएंगे धिरे देरे देखो IAMBIC आपने word बहुत बार सुना होगा IAMBIC में क्या होता है एक IAMBIC के अंदर meter IAMBIC एक ऐसा देखो meter क्या होगा pattern meter क्या होगा pattern meter के बाद लगाया जाता है foot meter बताता है कि stress और unstress label को कैसे arrange किया गया है और foot बताता है कि उसके कितने pair है number of pairs ठीक है अभी example से समझाऊँगा मीटर क्या बताता है कि कैसे उनको arrange किया गया है जैसे IAMBIC की बात करूँ तो unstress label के बाद जब हम stress label लगाते हैं एक हमारी poetry या work के अंदर एक sentence के अंदर तो उसको बोला जाता है IAMBIC meter क्या बोला जाता है IAMBIC meter सिर्फ मैंने अभी तक ना तो monometer बोला ना diameter बोला ना trimeter बोला ना pentameter बोला ना tetrameter बोला कुछ नहीं बोला है मैंने बोला है कि अगर हम अपनी sentence के अंदर पहले stress unstress label लगाए और उसके बाद stress label लगाए तो इस pattern को बोला जाता है IAMBIC meter ठीक है एक example से देखते हैं यहाँ पे मैंने देखो that's my last duchess painted on the wall यहाँ पे क्या है green color में क्या है unstress है और red color में क्या है stress है देखो पहला पेर हो गया हमारा पहला foot हो गया हमारा पहला foot हो गया यह हमारा पहला foot ठीक है पहला foot क्या हो गया पेर हो गया किसका unstress का और stress का फिर आगे देखते हैं फिर से unstress आगया फिर स्ट्रेस आगया एक और फुट हो गया हमारे एक और फुट हो गया इसके बाद फिर से हमारा अन्स्ट्रेस आगया फिर स्ट्रेस आगया फिर से एक और फुट हो गया फिर इसी तरह हमारा pattern चलता गया इस sentence के अंदर पहले unstress वावल लगा है या syllable लगा है और उसके बाद stress वावल लगा है फिर से unstress आगया, stress आगया जरूरी नहीं है कि एक word का ही पेर होना चीए अब देखो, इसमें unstress that में दे रखा है lunche है, stress माई में दे रखा है unstress last में दे रखा है, duchess एक word है जिसके अंदर पहला जो है stress वावल होता है या stress लेबल होता है और बाद वाला unstress होता है तो यहां पे dutch का पेर किस के साथ بنا है last के साथ और s का पेर किस के साथ बना है painter के साथ बात समझ में आई तो यहां पे पहले unstress level का यूज होगा, बाद में stress level का यूज होगा, अब यह मैं किसके बारे में बता रहा हूँ, अब देखो यहां पे कितना एक फूट हुआ, दो फूट हुआ, तीन फूट हो गया, चार हो गया, पाँच हो गया अब यहां पे इसके अंदर pattern कौन सा यूज किया गया है आई एम बिक, और कितने pair होगे five, five के लिए English में कितना यूज होता pent, pent है तो यह क्या है क्या follow कर रहे हैं, meter तो क्या लगा यह pentameter इस तरीके से हम decide करते हैं कि point किस चीज में लिखी गई है आई एम बिक यानि कि पहले unstressed syllable का यूज किया, बाद में syllable का और उस line के अंदर कितने fit यूज हुए हैं foot यानि कि pair of meter pair of pattern, कितने pair use हुए हैं, वो decide करता उतने numbers of fit अगर आ गए, तो वो decide करता है कि कितना meter होगा आई एम बिक यानि कि पहले unstressed लगा, फिर stress लगा pentameter, यानि कि कितने pair सा, five pairs है, और ये बहुती famous my duchess by robert browning की पहली line है, और ये एक dramatic monologue है बहुत ज़्यादा important है मेरे बाई, एक और example देख लो, अभी मैं इसको फिर से मिटा देता हूँ इसको हटा देता हूँ, ताकि आपको अच्छे से समझ में आए यहाँ पे, हमने देखो, when I considered, यहाँ पे देखो three syllable words था, तो पहला word जो, पहला जो syllable था unstressed था, फिर दूसरा stress था, फिर consider der में जो है, हमारा unstressed था, तो एक ही word से तीन से लेबल है, लेकिन पेर अलगल पार्ट पे बना रहा है, इसका पेर हो गया इसका पेर हो गया, फिर ये पेर हो गया, और फिर ये पेर हो गया, कितने पेर होगे one, two, three, four, five यानि कि पहले unstressed लगा है, फिर stress लगा है यानि कि पहले unstressed लगा है तो iambic है और पांच पेर है तो pentameter है तो किसका यूज किया गया है iambic pentameter और ये भी बहुत famous अब मुझे लग रहा होगा कि अगर आप मुझे लग रहा होगा कि आपको इसमें आज के बाद कोई दिक्कत आएगी और ये ब्लाइडनेस बहुत ही famous वर्क है iambic pentameter में लिखी गई है अगला देखते हैं ट्रोकाइक meter में क्या होता है iambic का बिल्कुल उल्टा होता है iambic के आंदर unstress को follow किया जाता है stress follow करता है unstress को लेकिन ट्रोकाइक meter में क्या होता है पहले तो stress लगता है और उसके बाद unstress लगता है और जितने pair use होंगे उसके हिसाब से हम उनका number देदेंगे अब यहाँ पे देखो एक question देता हूँ यहाँ पे सबसे पहले तो आपको search करना है और मुझे comment section में पताना है कि किसकी creation है अब यहाँ पे पहले stress आ गया फिर unstress आ गया ठीक है एक line मैं कर देता हूँ बाद में आप करना on यह stress आ गया a यह unstress आ गया यह mid यह stress आ गया night यह unstress आ गया dairy यह हमारा क्या हा गया एक, दो, तीन, stress, unstress ठीक है और चार यानि कि अगर पहले आपका stress आया है और उसके बाद unstress आया है तो यह meter कुंसा हो गया आपका ट्रोकाई और पेर कितने हो गया आपके चार चार के लिए क्या यूज़ करते हैं tetra, tetra और क्या लगा दिया meter यानि कि क्या हो गया हमें tetra meter में ये poem लिखी गई है ठीक है चलो इसको देख लेना है ठीक है, अगला जगते है spondike, spondike में क्या होता है देखो सारे के सारे हैं ना पहले तो मैंने सर्फ two pair वाले लिए है कि pattern में two का follow करते हैं पहला सबसे पहला important है छोड़न नहीं है क्योंकि आइंबिक और ट्रॉकाइक में ही most of the work से लिखे गए है बागी जो meter है वो इतनी famous नहीं है क्योंकि इनके अंदर opposite stress का use होता है unstress का और stress का बात समझ में आई spondike का मतलब क्या है जब हम दोनों stress से label का use करते हैं पाइरिक का मतलब क्या है जब हम दोनों stress से label का use unstress से label का use करते हैं यह तो बहुत easy है directly definition पुछा जाता है example कोई ही नहीं पुछा जाता आइंबिक ट्रॉकाइक में क्या use होगा दोनों opposite opposite syllable use होगे stress और unstress spondike और पाइरिक में क्या होगा spondike में stress दोनों stress होगे पेर के अंदर और पाइरिक में unstress होगे सारे के सारे अब बात करते हैं जब हम three syllables का pattern बनाते हैं ठीक है अब anapastic anapastic क्या होता है anapastic में पहले stress लगाया पहले unstress लगाया फिर unstress लगाया फिर stress लगाया यानि कि three triplet चलता है इसमें ठीक है यानि कि three syllable का pattern बनता है उसमें क्या था दो syllable का pattern था इसमें tri syllable चलता है जो इंपोर्टेंट है न वो टेक्टेलिक है यह आ जाता है एक बार ही आया है वैसे आ जाता है stress आ गया पर unstress आ गया पर unstress आ गया देखो पहले वाले में पहले दो जो थे वो अंस्ट्रेस थे दूसरे वाले में पीछे अंस्ट्रेस लगे हैं अनसेप्टिक में पहले अंस्ट्रेस लगे हैं इस बात का ध्यान लगना बहुत ही ज़्यादा फेमस अपकी एक poem एदा चार्ज ऑफ दा लाइट प्रिकेट बाइ अलफरेड एल टैनेसन आप ये comment section में बताओ ये किस age से related थे और इनका famous वर्क है ये learn कर लेना half a league, half a league ये जो league है ना हमारा ये single syllable word है इसमें मत सोचना कि यहाँ पे league यहाँ पे ea और ue लगा है तो अलगलस लेबल हो जाएगा नहीं कई बार बहुत सारे ज़्यादा वहुल्स यूज कर लेते हैं तो वो एक ही sound produce करते हैं तो ये हमारा एक ही sound produce करता है एक ही सी label है ठीक है तो half जो है हमारा stressis label है उसके बाद आपके दो unstresses label ले लिए फिर से stressis label आगया दो unstresses label ले लिए तो ये हमारा fit का use हो गया two fit का यानि कि diameter है कौन सा diametric है? टेक्टेलिक diametric हो गया हमारा एंफी एंफी ब्राइक में क्या होता है दो unstressed के अंदर बीच में एक stressis label ले ले लेते हैं ठीक है? तो directly आपको definition learn करनी है, definition कैसे learn करनी है? directly आपको देखना है कि किस meter के अंदर कौन सा pattern यूज किया जाता है? सबसे important कौन सा है? ट्रोकाइक और आयंपे. वो दो कर लोगे बहुत ही जी है. ये तो मैंने पहले ही बता दिया, metric line क्या होते है? कितने number of fields का हम use करते हैं? कितने number of fields का use करते हैं? अगर एक foot का use किया monometer, य चार pair है, टेट्रा मेटर. देखो टेट्रा ये है ना, root word से learn कर लो, बोनो यानिकी एक, टाई यानिकी 2, ट्रा यानिकी 3, टेट्रा यानिकी 4, पैंटा यानिकी 5, हेथजा यानिकी 6, हेट्टा यानिकी 7, ओक्टा यानिकी 8, और feet क्या होता है? feet यानिकी pattern, यह मैंने बता द इसका, इन दो का pair बनेगा, कितने pair बने, 5 pair बने, 5 pair बने तो क्या हो गया? iambic pentameter, अगर कोई ऐसा feet है, जिसके अंदर ductiles का use किया गया है, यानिकी 3, 3 का अब हम क्या बनाएंगे? group बनाएंगे, और 6 line है, तो ductilic hexameter हमारा वहाँ पे use हो गया, ठीक है? 6 हमारे दे रखे हैं, तो ductilic hexameter का use हो गया, अब आ जाते हैं rhythm के उपर, मेरे भाई rhythm भी बहुत important है, देखो rhythm तीन तरह की है, एक तो formal rhythm हो गई, एक तो formal हो गई, उसके बाद आपका होगी blank, blank formal verse हो गया एक तो, एक blank verse हो गया, ठीक है? और एक free verse हो गया, तीनों पे question आते है पेपर में, ठीक है, spelling देख लेना भई, कोई जल्दी-जल्दी में गलत लिख दो, तो formal verse जो अभी हमें ने पढ़ रहा कि Iambic tetrameter में है, Iambic pentameter में है, और एक specified आपकी rhythm को follow कर रहा है, A, B, A, B, B, जैसे sonate में होता है, A, B, B, A, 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 गता है, उसको बोलते है, formal verse, और blank verse और free verse पे ही questions आते हैं, कि blank verse और free verse, formal verse से थोड़ा सा अलग है, हर जो आपका जैसे ballad की जो rhythm होती है, वो अलग होती है, formal verse में लिखे जाते हैं, जो ठीक है, और sonate की अलग होती है, तो वो जाके मैंने forms of poetry में हर form के ऊपर मैंने अलग से ब अन रिदम, यह क्या होता है, strong stress, इमीटर बोला जाता है, इसको, basically इसके अंदर आपका stress, label का यूज होता है, जरूर ही नहीं होता कि हर भार हम के साथ unstress syllable लगाएं, या तो वो stand alone होता है, stand alone यानि की monometer होता है, अकेला use होता है, ठीक है? अकेला use होता है, stress stress syllable का use कर दिया, unstress का use नहीं किया, या एक से लेके तीन तक unstress syllable को rhythm में use कर सकता है, सिर्फ यह याद रखना spring rhythm जिसने, किसने दिया था, GM Hopkins ने दिया था, किसका use करता है, यह strong syllable का use करता है, यानि किस stress syllable का use करता है, अब आ जाते हैं सबसे important question पे, आज के अपनी वीडियो के सबसे important question आकरी में पढ़ाँगा, blank verse, blank verse क्या होता है, I am with pentameter का use करता है, blank verse के अंदर सभी poems में I am with pentameter का use किया है, एक अध exception है, वो define कर देता है, कि इसमें I am with pentameter नहीं है, लेकिन blank verse को follow कर रहा है, ठीक है, blank verse 99 परसेंट जो सारे के सारे works है, I am with pentameter में use किया जाते हैं, यानि 5 pairs of unstress and stress syllable pattern को यह follow करता है, ठीक है, लेकिन आखरी में उनकी कोई भी rhythm नहीं होती, जैसे आपने सोनेट की बात की, जैसे सोनेट की बात की, उनकी तो rhythm होती है कि A, B, B, A, ठीक है, A, B, B, A, C, D, E, C, D, E, यह तो होगी fix rhythm, formal rhythm, ठीक है, formal जो वर्स होता है, उसकी rhythm fix होती है, जैसे कि सोनेट की मैंने बताई, लेकिन blank verse में क्या होता है, कि हमारा यह जो A, B, B, A, इसे rhythm को follow नहीं करता, rhythm को follow नहीं करता, तो un-rhythmic जो I am with pentameter poems होती है ना, rooms होती है, उनको blank verse कहा जाता है, un-rhythmic, I am with pentameterik verse जो होते हैं, उनको blank verse कहा जाता है, किस ने दिया था अल ओफ सरे ने दिया था अल ओफ सरे ने एक चीज और दी थी एक चीज और दी थी जल्दी से कमेंट करके बता तो मैं पढ़ा चुका हूं उन क्या दिया था बुक टू एंड फॉर ओफ वर्जिल्स दा एनियाग ये आपकी इसी से सारी चीज़े निकल के आती है उसके अंदर उन्होंने ब्लैंक वर्जिल्स का यूज़ किया है फेमस कौन कौन से वर्ज है टैनिसन ने यूज़ किया है इडलिस ओफ दा किंग में बहुत इंपोर्टन्ट है वर्स वर्द ने यूज किया है प्रिलूड में, बहुत इंपोर्टन है, बल्टन ने यूज किया है, पेरडाइस लोस्ट ने तीन बता दिये blank verse के और यही आ जाएंगे यह वेरी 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 इन्मोर्टेंट। तीन ही बताएंगे इससे ज्यादा नहीं बताएंगे और यही तीनों पेपर में आ जाएंगे आप UPTGT उठा लो, UPTGT उठा लो, आप उठा लो क्या कहते हैं उसको यह RPSC उ उठालो, एस्टेट के पेपर उठालो, मेरे भाई दिली डिली ट्रिपल स्विक के पी जी टी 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 पेपर उठालो, फिर कहीं नहीं तीनों को रिवाई उपर नीचे करते रहते हैं, इस साल ये आया है, तो अफले साल वो आएगा, ब्लैंक वर्स के सबसे बहतरीन ए किसे कब तक था, जल्दी से कमेंट करके बता दो मुझे, ठीक है, ठीक है, तो फ्री वर्स को लिब्रे भी बोला जाता है, ठीक है, ये ना तो इसके अंदर कोई मीटर होता है, और ना ही इसके अंदर कोई रिदम होती है, ये आइंबिक पैंटा मीटर और ये ये ना किसी को follow नहीं करते हैं पहले follow करते थे कि ध्रान रखते थे कि मीटर क्या हुआ पोएम की लाइन के अंदर ठीक है लेकिन यह जो नए modernist point है ना यह किसी भी इनको फरक नहीं पड़ता यह सिर्फ अपनी creation करते हैं ना तो किसी मीटर को follow करते ना ही किसे को follow करते हैं जो किसी मोह सी बी जिसस तक करें वह किए नहीं है जो किसी भी किसी ूर्थि को छोटी लाइन को धो लाइन होगी पैटन फोलो नहीं करेगा तो आनी को लाइन होगा बहतनी इंडर डाइटर में सबसे बहतनी एक्जामपल है नाइट ऑफ दे स्कॉपियों ठीक है और सबसे ज़्यादा इसका यूज किया है टीए से लिए वेस्ट लैंड आपकी फोर फोर ट्वंटीफोर अगर मैं करेक्ट हूँ तो कमेंट करना कितनी लाइन से इसके अंदर मुझे जलती से बताओ कमेंट करके और इनका सबसे पहला क्रियेशन जो था यह मोडरन जो पॉइंट मैंने बताया थे ना उसमें भी यह बताया था बहुत इंपोर्टेंट कोश्चन है डिरेक्ली आ जाता है यह किसका वर्क है ठीक है वाइट मैं यूजड इन दा लीव्ज ओफ ग्रास यह चार बता दिया मैंने इनी चार में से कॉश्चन आ जाता है यह सबसे बहतरीन एग्जामपल है आपके फ्री वर्स के कल हम करेंगे भाई बहुत मड़ी वीडियो जाएगी नहीं तो किस पॉएम में कितनी यूज होती है क्या पैटर्न होती है क्या रिदम फॉलो करते हैं कि अगली वीडियो करेंगे मेरे खाल में अगर यहां तक आये होना है आपने आरे एक वर्ड हाले सेकेंड देखा है और वह बहुत ही अच्छे बच्चे हैं और उनका सेलेक्शन पक्क करवाएंगे आपकी नई आपार लगाएंगे दो बच्चे होते हैं एक रमेश और एक सुरेश रमेश ज़्यादा नहीं पढ़ता है लेकिन सिर्फ टेस्ट देता है सिर्फ टेस्ट देने से भी उसके नमबर आ जाते है सैवेंटी कट ओफ लगती है सिक्स्टी वन पे उसक को याद ही नहीं रहता आई-मबिक में स्ट्रेस पहले आएगा या बाद में आएगा यहीं कन्फ्यूजन होती है देख आई-मबिक और टोर का एक में क्या डिफरेंस है स्ट्रेस पहले आएगा टोर का एक में स्ट्रेस बाद में आएगा आई-मबिक में अब यह कितना भी जब तक क्वेस्षिंट नहीं करोगे, दस क्ेस्षिंट ने कर raging याम अन करता हूढ आप, तक जब तक आप को याद नहीं रहेगा इसलिए कहता हूँ टेस्ट दो को टेस्ट देना आप मिलेंगे आपको कोशन भाल ग्लास पे जाके टेस्ट देना शुरू करूँ डेली दो खाते बैठते उठते सोते टेस्ट ही याद रहने चाहिए आज के लिए इतना ही एंटेक केर बाई जैहिन जै बारत